हाँ जी, चले जी। हम्म, तो ब्रेक खत्म हो चुका है और आखिरी क्लास चल रही थी है, आखिरी क्लास। और क्या पढ़ना, कमोडिटी फ्यूचर पढ़ना, बस वही बाकी है। लेकिन एक क्वेश्चन छोड़ दिया था हमने बीच में, क्वेश्चन नंबर 50। तो मैंने कहा पहले करेंगे हम क्वेश्चन नंबर 50 कवर, जैसे ही हमारा क्वेश्चन नंबर 50 हो जाएगा उसके बाद क-, बात करेंगे कमोडिटी फ्यूचर की। पर कमोडिटी फ्यूचर, अ, उतना आता नहीं, उतना है ही नहीं है, 2-3 क्वेश्चन है, 4 क्वेश्चन, वो तो यूँ हो जाएगी, बच्चे बच्चे क्वेश्चन है। तो सर एक मुश्किल वाला क्वेश्चन करते हैं, यस। हालाँकि मैं वो क्वेश्चन करवाने जा रहा हूँ जो आज तक, आज तक एग्जाम में नहीं आया, ना तो स्टडी मटेरियल में डला हुआ है, ना तो प्रैक्टिस मैनुअल में है। तो सर ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बाहर से उठाया जरूर गया है, लेकिन आने के चांसेस तो बनते हैं यार। अच्छा क्वेश्चन है। अ, सर चाहो तो कुछ लिख ले क्या? लिख लो भाई, इंपॉर्टेंट है। मैं इंपॉर्टेंट लिखवा रहा हूँ, मतलब सोचो ना यार, जिसको मैं बोलता हूँ कि यार ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है तो बात समझ में आती है, चलो इंपॉर्टेंट नहीं, पर इसको मैंने खासकर इंपॉर्टेंट लिखवाया है, ठीक है। ठीक है, पढ़े क्वेश्चन को, यस। थोड़ा सा जल्दी करते हैं क्योंकि आज खत्म करना हमको, डेरिवेटिव बहुत लंबा चला गया। Mister Careless was employed with ABC portfolio consultant, ठीक है, नाम ही क्या लग रहा है उसका, केयरलेस। केयरलेस क्यों है देखते हैं। The work profile of Mister Careless involve, involve advising the client about taking position in future market. बताओ साहब, जो हम सीए लोग पढ़ रहे हैं कि यार आपको फ्यूचर में लॉन्ग पोजीशन लेना कि शॉर्ट, हेजिंग करने के लिए, वो बोले इसी की एडवाइस देता है। To obtain hedge in the position they are holding Mister Z Z Z their regular client. बोले एक क्लाइंट है, इनका नाम है Z Z Z, regular client है, रेगुलर क्लाइंट। इसके लिए इन्होंने परचेस किया था, regular client Z Z Z ने ऑलरेडी परचेस करके रख रखा 1 लाख शेयर्स ऑफ एक्स इनकॉर्पोरेशन, कितने में, डॉलर ट्वेंटी टू, और उन्होंने सोल्ड करके रखा है, सोल्ड करके पचास हजार shares of A P L C for dollar forty each. एक बार लिख लूँ कि इसको अच्छे से।
एक तो इनका कौन सा पोजीशन है, बाई करके रखा मतलब मैं कौन सा पोजीशन बोल सकता हूँ, लॉन्ग। कौन सी कंपनी के एक्स इनकॉर्पोरेशन, कितना शेयर्स एक्स है, ये एक्स सर एक लाख शेयर्स कितने का, डॉलर ट्वेंटी टू का, तो डॉलर ट्वेंटी टू लैक्स लगाया हुआ है, लॉन्ग पोजीशन है एक्स में। ऐसे ही इन्होंने ए पी एल सी का क्या कर रखा है, शॉर्ट ए का कितना शेयर्स, सब पचास हजार शेयर्स, कितने डॉलर का, डॉलर फोर्टी, तो पचास डॉलर बीस लाख तो ये हो गए dollar. Each having beta two, मतलब, मतलब, मतलब सुनो, वो बोल रहा है कि भाई आपने एक्स लिमिटेड के एक लाख शेयर खरीद के रखा ट्वेंटी टू के हिसाब से, और ए पी एल सी का पचास हजार शेयर सोल्ड किया है चालीस के हिसाब से ईच, हर एक शेयर चालीस रुपए ईच, ठीक है। हैविंग बीटा टू मतलब ए लिमिटेड का बीटा टू है वो बता रहा है, ए का, एक्स का पता नहीं, ठीक है। Mister careless advice mister Z Z Z to take, और क्या एडवाइस दिया इन्होंने कि आप शॉर्ट पोजीशन ले लीजिए, किसमें, इंडेक्स फ्यूचर में, ये लीजिए इंडेक्स फ्यूचर में कौन सा पोजीशन, शॉर्ट ले लीजिए बोल रहा है, और dollar one thousand each contract, एक कॉन्ट्रैक्ट के लिए डॉलर थाउजेंड आपको खर्च करना पड़ेगा, ठीक है। पर ये नहीं बताया कि कितने से शॉर्ट लेना, वो हम बता देंगे ना यार, वो तो इसमें तो हम एक्सपर्ट हैं। सर इसका बीटा कितना है, इसका बीटा नहीं मालूम, देखते हैं। दो mister careless noted the name of PLC, mister careless भाई साहब जो है इन्होंने देखा कि जो ए पीएलसी है, A PLC along with its beta value, A PLC का बीटा वैल्यू दिया है ड्यूरिंग डिस्कशन, डिस्कशन में मिल गया विथ मिस्टर, बट भाई साहब केयरलेस है ना तो वो भूल गया, और क्या भूल गया, record the beta value of X, बोले इसका बीटा लिखना ही भूल गया, इसका बीटा ही नहीं पता, ठीक है। नेक्स्ट डे को मिस्टर जेड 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 ने क्लोज कर दिया position, share price of X incorporation dropped by two percent. Sir ये क्या हुआ, ये दो परसेंट से ड्रॉप्ड हो गया, लॉन्ग पोजीशन था तो लॉस आई।
ठीक। और share price of A P L C appreciate by तीन परसेंट, ये तीन परसेंट से बढ़ गया, ठीक है, तीन परसेंट से बढ़ गया देखेंगे। और इंडेक्स फ्यूचर गिर गया वन पॉइंट फाइव परसेंट से, और इंडेक्स फ्यूचर वन पॉइंट फाइव परसेंट से गिर गया, ठीक, यहाँ तक बताया। पूछ क्या रहा अभी तक नहीं मालूम मुझको। Mister Z Z Z inform mister Careless that he has made, बोले साहब उन्होंने इन्फॉर्म किया कि लॉस हो रहा है, और लॉस कितने का हो रहा है, dollar one one four five double zero due to the position take, ठीक है। Since record of Mister Careless was incomplete, he approached you to help him to find the number of contract of future contract. एक तो साहब इनको ये नहीं मालूम कि नंबर ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कितना किया। टू बी शॉर्ट, शॉर्ट यहां थोड़ा सा मुझे शक हो रहा, शक हो रहा क्वेश्चन पढ़ने में, अभी बात करें। To obtain a complete hedge and the beta, और दूसरा हमें क्या निकालना है, बीटा वैल्यू किसका, ऑफ एक्स इनकॉर्पोरेशन का। दो चीजें निकालना। पहला क्या निकालना है सर, फर्स्टली तो हमको निकालना है कि कितना फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट किया। तो सुनो, हमें एक कॉन्ट्रैक्ट एक हजार डॉलर का है, काश हमें ये पता लग जाए कि यहाँ प्रॉफिट, यहाँ कितना रुपया लगाया है। अगर कितना रुपया लगाया है, कितना डॉलर से लगाया है, ये पता लग जाएगा तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स ऑटोमेटिक निकल जाएगा। फिर बीटा कितना है बाद में सोचा जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, यहाँ कितना पैसा लगा है, और हमें पता सिर्फ एक ही चीज है, और क्या पता है हमें, हमें टोटल लॉस पड़ता है एक लाख चौदह हजार पाँच सौ। टोटल लॉस है एक लाख चौदह हजार पाँच सौ। सर टोटल का मतलब ओवरऑल इसका और इसका और इसका। सर सुनो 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 सुनो, एक जुगाड़ हो सकता है। क्या जुगाड़ हो सकता है जरा सोचते हैं। सर इसका लॉस तो निकल ही सकता है, अमाउंट पता है उसका दो परसेंट। सर इसका भी लॉस निकल सकता, लॉस या प्रॉफिट। यहाँ दोनों का लॉस निकल गया, सुनना सुन सुनना सुनना, ठीक है। और यहाँ टोटल लॉस है, अगर इस लॉस में से इन दोनों का लॉस माइनस करें तो बोलो किसका लॉस आएगा, इसका आएगा, लॉस प्रॉफिट जो भी हो। और इसका हमें परसेंटेज तो पता ही है, तो जो लॉस आया डिवाइडेड बाय परसेंटेज कर देंगे तो कितना पैसा लगा है ये पता लग जाएगा, और कितना पैसा लगा ये पता लग जाएगा, डिवाइडेड बाय हजार करेंगे तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट आ जाएगा। सर आसान है, हाँ ये तो मैं समझा ही नहीं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, calculation of number of contract.
और to be sold, sold short position ले रहा। यहाँ लॉन्ग क्यों लिखा है भगवान ही जानते हैं यार, भगवान ही जानते। नहीं, शॉर्ट पोजीशन बोला है, शॉर्ट पोजीशन, शॉर्ट पोजीशन बोला। चलो देखते हैं क्या है। तो काम करें, first point number 1, calculation of number of contracts, number of future contract, future लिख देते, ठीक है। सबसे पहला लॉन्ग पोजीशन और ये गिरा है 2%, तो क्या होगा, loss on long position of X, X क्या, X, X, X incorporation, loss on long position, loss on long position of X incorporation कितना लगा है, डॉलर ट्वेंटी टू लैक्स, और कितना डाउन हो गए सर, टू परसेंट, टू परसेंट, तो twenty two lakh into two percent sir dollar forty four thousand, ठीक है, ये तो लॉस है ही है। दूसरा देखते हैं प्रॉफिट आ रहा है कि लॉस। सर ये इसमें हमारा क्या था, शॉर्ट पोजीशन था, ये बढ़ गया तो ये भी लॉस है। Loss on short position of A incorporation, loss on short position of A P L C dollar twenty lakh into कितना परसेंटेज है, थ्री परसेंट, थ्री परसेंट, ये डॉलर सिक्सटी थाउजेंड आ गया, ठीक। और उसका तो अमाउंट ही नहीं पता, तो लॉस इन दोनों का कितना हो गया।
Forty four thousand plus sixty thousand, तो सर डॉलर एक लाख चार हजार इसका लॉस है ये, ए और बी का मिलाकर, ए और एक्स का मिलाकर। और ओवरऑल लॉस कितना है? ओवरऑल लॉस है, टोटल लॉस कितना था यार सर? टोटल लॉस एक लाख चौदह हजार पाँच सौ डॉलर, एक लाख चौदह हजार पाँच सौ। तो फ्यूचर पे क्या होगा? लॉस की प्रॉफिट, लॉस ही दिख रहा, दिख रहा ना ये लॉस। देखो फ्यूचर में पहले पोजीशन तो देख ले कौन सी है। सर फ्यूचर में शॉर्ट पोजीशन है और ये गिर रहा है तो ये तो प्रॉफिट हुआ। अरे रे रे रुको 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 रुको, क्वेश्चन में गड़बड़ है थोड़ा सा, सुनना बेकार की बात है। इन्होंने शॉर्ट पोजीशन लिया है, शॉर्ट शॉर्ट ही लेना चाहिए था, लेकिन गलती यहाँ किया कि 1.5% से गिर रहा है बोलता है। अगर 1.5% से डेप्रिशिएट हो रहा है भाई तो फिर ये आपका, ये तो प्रॉफिट हो गया, जबकि हमारा हिसाब किताब गड़बड़ हो गया इस चक्कर में। हिसाब टोटल लॉस है एक लाख चौदह हजार पाँच सौ का, इन दोनों का लॉस हमको मालूम है एक लाख चार हजार, तो बचा हुआ तो लॉस ही तो आएगा, जबकि अगर मैं इसको देखूं तो प्रॉफिट आ रहा है। मतलब क्वेश्चन फ्रेम करने में कहीं गलती हुई है, या तो यहां लिखाना होना चाहिए था 1.5% से बढ़ गया, बढ़ गया बोलता ना तो शायद कुछ होता, या तो यहाँ शॉर्ट की जगह क्या होना चाहिए था, लॉन्ग होना चाहिए था, कुछ ना कुछ था, हालांकि शॉर्ट ही होना चाहिए, दो, अच्छा दोनों का मिलाकर। तो सर यहाँ जरूरी थोड़ी ना कि शॉर्ट ही पोजीशन लेंगे। एक बात बताओ, एक लॉन्ग है एक शॉर्ट है, एक लॉन्ग एक शॉर्ट, अगर दोनों को करो तो हो सकता है लॉन्ग पोजीशन लेना पड़ रहा हो मार्केट में, हो सकता है शॉर्ट पोजीशन लेना हो। मैं एक चीज कहीं चेक चेंज करवा रहा हूँ और यहाँ शॉर्ट की जगह क्या लिखवा दे, दे रहा हूँ, लॉन्ग। मतलब एग्जाम में सर, एग्जाम में क्या आएगा अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो आईसीएआई नहीं सुधारने वाला हो तो कॉपी पेस्ट करेंगे, तो हो सकता है यहाँ शॉर्ट लिखा है, आप इसको प्लीज लॉन्ग कर लेना, ठीक ठीक है सर। तो मैं मान के चल रहा हूँ कि फ्यूचर में लॉन्ग पोजीशन है और यहाँ गिरा है तो लॉस हो रहा है, ठीक। तो loss on long position of Nifty future dollar एक लाख चौदह हजार पाँच सौ माइनस डॉलर एक लाख चार हजार, एक लाख चौदह हजार पाँच सौ माइनस डॉलर एक लाख चार हजार, तो सर डॉलर दस हजार पाँच सौ का तो फ्यूचर का अमाउंट निकाल सकते हैं क्या, कितना पैसा लगाया था? यस सर, डॉलर दस हज़ार पाँच सौ किसके बराबर है? One point five percent. One point five percent क्या है लॉस का अमाउंट? तो सर ये आ गया डॉलर सात लाख, मतलब आपका फ्यूचर में डॉलर सात लाख। इट मीन्स भाई साहब ये दिया है, ये दिया है, तो ये निकालना तो निकाल ही सकते हो ना यार, सी ए फाइनल में हो तो क्या नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स निकल जाएगा? Yes sir, number of contracts dollar सात लाख डिवाइडेड बाय डॉलर थाउजेंड, सात सौ कॉन्ट्रैक्ट्स। ठीक है, ठीक है सर। तो ये क्वेश्चन था। अभी सुनो, अभी और एक चीज बाकी है, क्या चीज? बीटा। बीटा याद एक टेबल बनाते थे, नाम लिखते थे, अमाउंट लिखते थे, अगर ये लॉन्ग पोजीशन है तो शॉर्ट लेते थे, ये शॉर्ट पोजीशन है तो लॉन्ग लेते थे, फिर नेट पोजीशन नीचे लिखते थे और नेट पोजीशन हमको पता है, तो बीटा तो निकल ही सकता है। सर सर याद दिलाओ, याद दिलाओ, मैं याद दिला रहा हूँ। Calculation of beta of A, A का ही है ना, ए का बीटा पता था सर, एक्स का नहीं पता, एक्स इनकॉर्पोरेशन। देखो मेरी बात मैं याद दिला देता हूँ, यहाँ कंपनी का नाम लिखते थे, एक एक्स होता था और एक ए होता था, ठीक है, ठीक है सर, यहाँ तक बात। उसके बाद कितना लगाया है वो लिखते थे, कितना कितना लगाया है ये आपको पता है, बाईस लाख और बीस लाख डॉलर, बाईस लाख और डॉलर बीस लाख। यहाँ पोजीशन कौन सा है? लॉन्ग, और यहाँ कौन सा है? शॉर्ट, याद है? इसका बीटा कितना है? एक्स, इसका बीटा तो दिया है टू, तो हम क्या लिखते थे यहाँ? पोजीशन इन फ्यूचर मार्केट, पोजीशन इन फ्यूचर मार्केट या निफ्टी, तो बाईस लाख इंटू एक्स, तो सर डॉलर बाईस लाख एक्स, यहाँ लॉन्ग है तो यहाँ क्या जाएगा सर, शॉर्ट, ठीक है। और यहाँ बाईस लाख इंटू टू तो कितना आ जाएगा सर, चालीस लाख। और यहाँ क्या जाएगा, ये क्या जाएगा लॉन्ग, क्योंकि यहाँ क्या है शॉर्ट, तो यहाँ क्या जाएगा लॉन्ग। और फाइनल आंसर जो आया था, नेट पोजीशन हमको पता है, और नेट पोजीशन क्या है डॉलर सात लाख, और नेट क्या लिया है हमने लॉन्ग। अब यार लॉन्ग और शॉर्ट को तो कुछ लिखना पड़ेगा, तो क्यों ना इसको हम माइनस में कर लें। इसको मैंने माइनस का साइन लगा दिया आपको, ठीक है, बाकी सब प्लस का, तो इसको करें चालीस लाख माइनस बाईस lakh x is equal to सात लाख। तो चलो एक्स का वैल्यू निकालते हैं, उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो सर चालीस लाख माइनस सात लाख डिवाइडेड बाय बाईस लाख, तो बीटा कितना आ गया वन पॉइंट फाइव। ऐसा टेबल बनाया है पहले, अगर आप कहोगे कि नहीं बनाया है तो गलत बात है, ठीक है। ये लास्ट क्वेश्चन था, कभी एग्जाम में आया नहीं, ये क्वेश्चन कहीं देखने को मिलेगा नहीं आपको, लेकिन आपकी किस्मत आ सकता है, इसलिए प्लीज करके चले। अच्छा क्वेश्चन सर, आई सी ये जो सॉल्यूशन है ये कहाँ से उठाया? ये सॉल्यूशन मैंने जहाँ से भी उठाया होगा, आप इस पर ना ही जाओ तो अच्छा है, और चले भी जाओगे तो आप इक्वेशन बना के कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं, ठीक है, ठीक है। अब हम चल रहे हैं किस पे, Commodity future, last part. It means मैंने फ्यूचर में कहा कि फ्यूचर को मैंने चार भागों में बांट दिया था। फ्यूचर को मैंने चार भागों में, एक तो था बेसिक्स, दूसरा वैल्यूएशन एंड आर्बिट्रेज, तीसरा बीटा मैनेजमेंट, और चौथा क्या है, कमोडिटी फ्यूचर। कमोडिटी फ्यूचर। और कमोडिटी फ्यूचर क्या है सर? कमोडिटी फ्यूचर है क्या? कुछ नहीं है भाई। जैसे शेयर्स में बैटिंग कर रहे थे वैसे कमोडिटी में फ्यूचर में बैटिंग करोगे। जैसे आप शर्त लगा रहे थे कि शेयर बढ़ेगा कि कम होगा, वैसे शर्त किसमें लगाना है? कमोडिटी पे लगाना। कमोडिटी क्या हो सकता है? गोल्ड। कमोडिटी क्या हो सकता है? स्टील, कुछ भी हो सकता है। तो इसमें जनरली क्वेश्चंस कहाँ से आते हैं? तो मेरी बात समझो, इसमें एक तो क्वेश्चन आ सकता है मार्जिन से, और मार्जिन से क्वेश्चन पक्का आ सकता है, ऐसा नहीं कि नहीं आ सकता, पर मार्जिन ऑलरेडी आपने कर लिया है, तो इस पे मार्जिन का क्वेश्चन आईसीएआई ने डाला ही नहीं। दूसरा क्वेश्चन कहाँ से आ सकता है? वैल्यूएशन।
और तीसरा बीटा मैनेजमेंट को यहाँ नाम क्या दिया जाएगा, हेजिंग। बस तीन जगह से क्वेश्चन आ सकता है। मार्जिन में नहीं करवाऊंगा क्योंकि मार्जिन ऑलरेडी आप कर चुके हैं। मार्जिन एक जैसा रहेगा, चाहे कमोडिटी हो चाहे स्टॉक्स हो। वैल्यूएशन और हेजिंग में थोड़ा अंतर आ सकता है। तो सर हम वैल्यूएशन की बात करें कि ये लिखना नहीं है, सब लिखा हुआ है। अब मैं आपसे कुछ बातें कर रहा हूँ, जवाब चाहिए। बहुत, अ, ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे क्योंकि उत-, उस लेवल के क्वेश्चन नहीं आते, आना ही नहीं। आपको को खुद को बताऊंगा कि क्वेश्चन क्यों नहीं आएगा, आप खुद देखोगे ना आपको कि हाँ यार ये क्वेश्चन तो आने वाला क्वेश्चन नहीं है। जरा देखते हैं, बस ध्यान से समझना मेरी बात। आज सुनना ध्यान से, मैं सोच रहा हूँ यार मेरी शॉप है तो हम ना स्टील खरीदते हैं। स्टील सर क्या चल रहा है, स्टील का रेट चल रहा है अभी 1,20,000 टन बोल रहा हूँ, मन से बोला है। आप कहोगे कि नहीं मार्केट में ऐसा नहीं चला, मार्केट का छोड़ो, आज चल रहा है, इसको बोलते हैं स्पॉट प्राइस। स्पॉट प्राइस अगर मैं आज स्टील खरीदूं तो 1,20,000 टन, ठीक है, और बैंक से पैसे उठाऊंगा तो दस परसेंट, दस परसेंट लिख दिया, दस परसेंट, ठीक है। अब सवाल ये है, सुना ध्यान से, अगर मैं अब ये तो, अ, सर डिविडेंड होता था, उसमें क्या होता था, उसमें भी कुछ नहीं होता था। जब हम करते थे तो हम करते थे F is equal to S one plus R minus D, पर डी तो आएगा नहीं क्योंकि स्टील पे डिविडेंड थोड़ी नहीं मिलेगा। पर मैं अब कुछ पूछने जा रहा हूँ, मैं, मैं सोच रहा हूँ अगर मैं फ्यूचर में किसी से कॉन्ट्रैक्ट करूं तो फ्यूचर में बोले स्टील कितने का मिल जाएगा, तो इनका कहना है फ्यूचर में आपको स्टील मिलेगा 1,26,000 का। कॉन्ट्रैक्ट कब करना पड़ेगा? आज। स्टील का डिलीवरी कब होगा? एक साल बाद। सवाल बस इतना है, पैसे भी कब देना? एक साल बाद। सवाल ये है आज स्टील खरीदा जाए कि एक साल बाद? मुझे तो सोचना पड़ेगा ना। मैं सोच रहा हूं यार अगर आज स्टील खरीदता हूं तो नो डाउट इंटरेस्ट लगेगा, लगेगा, और कॉन्ट्रैक्ट करने पे इंटरेस्ट नहीं लगेगा, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं, डिविडेंड है ही नहीं। और चीज सोच रहा हूं, अगर मैं आज स्टील खरीद के लाता हूं तो भाई स्टोरेज, स्टोरेज में एक्चुअल में मुझे मालूम है कि फ्यूचर में प्राइस बढ़ सकता है, सीधी सी बात है ना, फ्यूचर में प्राइस बढ़ सकता है तो मैं आज ही खरीदने का सोच रहा हूं, बाद में क्यों खरीदूं, आज ही खरीद लूं, या तो आज खरीद लूं या आज कॉन्ट्रैक्ट कर लूं खरीदने का, बस मैं। पर अगर आज खरीद के रखोगे भाई तो स्टोरेज की जगह चाहिए आपको, स्टोरेज कहीं ना कहीं गोडाउन वोडाउन रेंट पे लेना पड़ सकता है, अगर आप खरीद फिजिकल खरीद के रखते हो तो, तो इट मीन्स आपका एक कॉस्ट लग जाएगा, जिसको आप कौन सा कॉस्ट बोलते हो, आप बोलते हो स्टोरेज कॉस्ट। ये भी आपका लगेगा। Sir storage cost, storage cost कहाँ लगेगा? यहां लगेगा, यहां लगेगा, यहां लगेगा, हर साल हर महीने लगेगा स्टोरेज कॉस्ट। याद करो डिविडेंड भी था, हर महीने डिविडेंड था, याद है क्वेश्चन किया था, तीन महीने में तीस दिन में डिविडेंड, साठ दिन में डिविडेंड, तो फिर स्टोरेज कॉस्ट, तो इसका हमको क्या निकालना पड़ेगा? Present value. अब वो present value of storage cost दे दिया मान लो, और मैंने लिख लिया present value of storage cost मान लो चार हजार, ठीक, चार हजार। इट मीन्स अगर मैं सोच रहा हूं, मैं सोच रहा हूं मैं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर लेता हूं तो मेरा क्या फायदा है? ये तो लगेगा लगेगा, पर मेरा इंटरेस्ट भी लगेगा लगेगा, पर मेरा स्टोरेज कॉस्ट तो बचेगा, उसको तो कैसे भूल सकते, ठीक है। और उसका प्रेजेंट वैल्यू मैंने दिया, याद रखना स्टोरेज कॉस्ट यहां इनकर्ड होगा, यहां जनरली होता नहीं है, बीच में बीच में बीच में होता है ना, इसलिए उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल के दे देते हैं। ठीक है सर, ये भी हो गया। दूसरी बात और, और मैं और सोच रहा हूं सर, अगर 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 मैं आज ही खरीद के रख लेता हूं तो स्टील मेरे पास गोडाउन में रखा हुआ, और कोई बड़ा क्लाइंट आ गया, बड़ा क्लाइंट, और बड़ा क्लाइंट आ गया, वो बोलता मुझको स्टील चाहिए, और जबकि मेरे पास स्टॉक में उतना नहीं है, लेकिन आज खरीद के रखा था मैंने, गोडाउन में रखा था, तो क्या मैं फटाफट से दे दूंगा? हाँ, पर अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट करता तो मेरे पास तो स्टील है नहीं है, मुझे कहीं मार्केट जाना पड़ता, वहां से खरीदना पड़ता, तुरंत खरीद के डिलीवर करना पड़ता। मैं ज़्यादा कन्वीनियंस किस में हूँ? सवाल, मैं ज़्यादा कंफर्टेबल किस में हूँ, मैं ज़्यादा कन्वीनियंस किस में होऊंगा? आज खरीद के गोडाउन में रखूं, वो स्टील मेरे लिए ज़्यादा कन्वीनियंस रहेगा, तुरंत उठाऊंगा और दे दूंगा। पर अगर मैं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट करता हूं तो मेरा कन्वीनियंस नहीं होगा, मेरा नॉन मॉनेटरी बेनिफिट नहीं है। बात समझ, नॉन मॉनेटरी सर कन्वीनियंस को आप काउंट कैसे करोगे, मेजरमेंट कैसे करोगे? नॉन मॉनेटरी बेनिफिट है बेटे, उसका मेजरमेंट हमको सीखना भी नहीं है, यहाँ सिखाया भी नहीं है। इट मीन्स मैं क्या कह रहा हूँ, कन्वीनियंस यील्ड, यील्ड बोल रहा हूँ सर, क्या बोल रहे हो जरा बोलना, कन्वीनियंस यील्ड और इसका प्रेजेंट वैल्यू, मेरा इस चीज का लॉस है सर। इसको मेजर कैसे करोगे? अमाउंट में, मनी में आपको नहीं करना है, वो मैं आपको बता दूंगा या क्वेश्चन वाला बताएगा आपको कि क्या है, ठीक है। तो अब सोचो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट करता हूं तो मेरा क्या जाएगा? मैं कह रहा हूं मैं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट करने को तैयार हूं, पर रेट क्या होना चाहिए? मैंने कहा रेट ये नहीं होना चाहिए। बोले क्या होना चाहिए? तो बोले देखो एक तो एक लाख बीस हजार तो लगेगा लगेगा, ठीक है, ठीक है, प्लस मेरा present value of storage cost वो आप मेरा बचाओगे तो चलो मैं वो भी दे दूँगा आपको, एक लाख बीस हजार चलो मैं देने को तैयार हूँ, मैं प्र-, जो स्टोरेज कॉस्ट है वो भी देने को तैयार हूँ, उसका प्रेजेंट वैल्यू, और लेकिन मेरा एक लॉस है, और लॉस किसका मालूम है, present value of convenience yield, ये मेरा लॉस है। तो आपका फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की वजह से मैं तुरंत लोगों को डिलीवरी नहीं दे पाऊँगा, तो ये मेरा लॉस है अगर कोई कुछ होता है तो। और इसका मैं क्या दे सकता हूँ, बोले इसका मैं फ्यूचर वैल्यू दे सकता हूँ, दिस इज एफ। तो कमोडिटी फ्यूचर में एफ निकालने का फॉर्मूला है spot plus present value of storage cost minus present value of convenience yield, और मल्टीप्लाई किससे करोगे, वन प्लस आर से, ठीक है। सर एग्जाम में क्या आएगा, एग्जाम में क्या आता है सर, एग्जाम में आता ही नहीं है, पर आया तो वो आपको ये दे देगा, ये दे देगा, ये दे देगा। दिक्कत किसमें, बोले दिक्कत इसमें, तो चलो बोले ये ही निकाल कर बताओ, और ये भी दे देगा। तो जब ये दे देगा, ये दे देगा, ये दे देगा और कहेगा ये निकालिए ये, तो फिर तो आराम से निकालेंगे ना, बस फॉर्मूला याद होना चाहिए, ठीक। तो एक ये आता है जिसका नाम क्या होता है, वैल्यूएशन। एक बार मैं पढ़ लूं, commodity future means future contract, contract, contract on commodity like gold, steel, oil etcetera. इसमें एक तो पढ़ना हमको मार्जिन जो ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, एक थ्योरेटिकल फ्यूचर प्राइस कैसे निकालते हो, और एक बात किसकी होगी, बीटा मैनेजमेंट। इसमें भी बीटा मैनेजमेंट है, या फिर बीटा मैनेजमेंट को मालूम है क्या बोलते हैं, हेज रेशियो, हेज रेशियो भी बोला जाता है। तो theoretical future price of commodity कैसे निकालते हैं? As per cost of carry model, theoretical future price of commodity is calculated as under F is equal to spot price plus present value of storage cost minus present value of convenience yield, और मल्टीप्लाई किससे करेंगे, वन प्लस आर। सिंपल, बाकी सब लिखा हुआ है, ठीक है। हैज रेशियो अभी मैं समझाऊँगा, पहले एक क्वेश्चन बना ले यहाँ तक, ठीक है सर। कैसा क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 64। मैं बताऊँगा क्वेश्चन क्यों नहीं आते उसकी वजह। Following information is available about standard gold, gold के विषय में दिया हुआ, ठीक। स्पॉट प्राइस दिया 15,600, फ्यूचर प्राइस दिया 17,100, एफ दे दिया है, रिस्क फ्री रेट दिया 8.5%, present value of storage cost दिया है 900 रुपए पर ईयर, प्रेजेंट वैल्यू दे रखा है, ठीक है। From the above information you are requested to to calculate the present value of convenience yield of the standard gold. क्या आराम से क्वेश्चन हो सकता है ये सर, यहीं कर ले।
F is equal to spot plus present value of storage cost minus present value of convenience yield, और इसका क्या कर ले फ्यूचर प्राइस वन प्लस आर, या फिर इसको उठाकर यहाँ से डिवाइड भी कर सकते हैं। ठीक है सर, कर लें सत्रह हजार एक सौ, एक साल का है ना, डिवाइडेड one point zero eight five, spot price कितना है पंद्रह हजार छः सौ plus present value of storage cost कितना है नौ सौ minus present value of convenience yield, ये वाला इधर आके डिवाइड कर दिया तो सीधा लिख देना present value of convenience yield is equal to सत्रह हज़ार एक सौ divided by one point zero eight five minus पंद्रह हज़ार छः सौ माइनस नौ सौ, आंसर आ जाएगा seven thirty nine point six three या सेवन फोर्टी लिख, बस। ठीक है, यस। कोई मुश्किल काम था क्या? कोई मुश्किल काम नहीं। क्या एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता? नहीं आ सकता सर। आठ नंबर का कहाँ क्वेश्चन बनता है सर? तो हमको question number sixty five please sir homework दे दीजिए। चलो होमवर्क ले लीजिए, होमवर्क। ठीक है। अब एक चीज और समझाने की बाकी है, वह है हेज रेशो। बीटा मैनेजमेंट बोलो या फ्यूचर हेजिंग बोलो, एक ही बात। पानी पी लूं। हम्म, अब सुनना ध्यान से। मान लो, ध्यान से समझना बेटे, ये आ सकता है, ये आ सकता जो मैं करवा आया हुआ है। मान लो एक शॉप है मेरी, ठीक है सर, और वहां एक लाख टन मैंने स्टील खरीद के रखा है, मतलब मेरा लॉन्ग पोजीशन है। कितने के हिसाब से? चालीस के हिसाब से। तो उस हिसाब से मेरा चालीस लाख रुपया ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं। और मैं क्या उम्मीद कर रहा हूं सर? मैं उम्मीद कर रहा हूं कि रेट बढ़ेगा, क्योंकि मैंने ऑलरेडी खरीद के स्टॉक में रख लिया है। कितना टन? एक लाख टन चालीस के हिसाब से। पर समस्या है साहब, अगर रेट गिर गया तो क्या करोगे? रेट गिर गया तो क्या करोगे? हाँ सर, रेट बढ़ने का उम्मीद तो है, लॉन्ग पोजीशन है, बढ़ेगा तो अच्छी बात है, पर अगर प्राइस गिर गया तो उससे क्या बचा जा सकता है सर? बेच देते, बाद में खरीद लेंगे, बेकार की बात है। तो क्यों ना हम स्टॉक एक्सचेंज चले। यस, हम पहुंच गए स्टॉक एक्सचेंज। और स्टॉक एक्सचेंज में कहा हमने कि हमें शेयर पे बैटिंग नहीं करनी है, हमें किस पे बैटिंग करनी है? हमें स्टील पे बैटिंग करनी है। और कौन सा पोजीशन लेना है? यहां कौन सा है? लॉन्ग, तो यहां कौन सा लेंगे? शॉर्ट पोजीशन। कोई दिक्कत की बात नहीं, यहां लॉन्ग तो यहां शॉर्ट, तो बस बात खत्म हो गई। अगर, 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 क्योंकि हम हैज कर रहे हैं, हमें डर है, डर को खत्म कर रहा है। किस बात का डर? कहीं रेट कम ना हो गया तो, कम हो गया तो, अगर रेट कम होगा तो यहां भी कम होगा, क्योंकि दोनों के बीच में ये कौन सा है सर? ये कौन सा मार्केट है? ये है कैश मार्केट। और ये कौन सा मार्केट है? ये है फ्यूचर मार्केट। तो सर रेट यहां भी चालीस ही होगा क्या? जरूरी नहीं है यहां चालीस हो, जरूरी नहीं है जहां यहां फोर्टी टू भी हो सकता है। यहां तो वर्चुअल हो रहा ना, यहां कोई खरीद बेच नहीं रहा, यहां तो बैटिंग चल रही है। अगर सुनो, लेकिन होता क्या है, अगर यहां रेट बढ़ता है तो यहां भी रेट बढ़ता है। इट मीन्स दोनों के बीच में पॉजिटिव कोरिलेशन है। किस किस के बीच में? कैश मार्केट और फ्यूचर मार्केट। अगर स्टील का रेट, अ, मार्केट में बढ़ेगा ना रेट, तो जब बैटिंग करने जाओगे ना स्टॉक एक्सचेंज, वहां भी बढ़ा हुआ मिलेगा। इट मीन्स ये बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगा, दोनों बढ़ते। अगर ये गिरेगा तो ये भी गिरेगा, दोनों गिरते हैं। ठीक है, ठीक है सर, तो ठीक है सर, अगर मान लो, मान लो, मान लो हमने शॉर्ट पोजीशन ले लिया, अगर वाकई रेट गिरा, अगर रेट गिरा तो दोनों तरफ का गिरेगा, ये भी गिरेगा, ये भी गिरेगा। तो ये गिरेगा तो नो डाउट लॉस है, पर इसके गिरने से तो प्रॉफिट हो जाएगा क्योंकि मेरा शॉर्ट पोजीशन है। सर अगर ये बढ़ा तो ये भी बढ़ेगा, ये बढ़ेगा तो मैं खुश जरूर होऊंगा, लेकिन इधर मुझे देना पड़ेगा। अल्टीमेटली मैं हैच कर रहा हूं, मैं प्रॉफिट नहीं कमाना चाह रहा। यहां तक ठीक है सर, ये तो वही हो गया ना बीटा मैनेजमेंट, यस वैसे ही हो गया। एक समस्या है, पैसा कितना लगाएंगे, पैसा कितना लगाएंगे सर? यहां चालीस लाख रुपए है आपका, चालीस लाख का लॉन्ग, तो यहां शॉर्ट तो करना है ये तो, पर कितने रुपए से? तो सर बीटा देख लो ना, बीटा दिक्कत क्या है बीटा में? बीटा थोड़ी ना होता है, बीटा तो शेयर्स का होता है।
शेयर्स का बीटा होता, स्टील पे बैटिंग करना उसका बी-, बीटा नहीं होता। तो सर अब क्या करें, उसका बीटा निकालना पड़ेगा, पर उसको बीटा नहीं बोलते हैं, उसको बोलते हैं हेज रेशो। वैसे बीटा का क्या फॉर्मूला था हमारा? सर बीटा का फॉर्मूला था change in stocks return, change in future, future market, market बोलते हैं सर, फ्यूचर मार्केट। ये था हमारा change in stock return, change in market return. तो यहाँ भी हेज रेशियो का फॉर्मूला क्या बनेगा, वैसे ही है हेज रेशियो, हेज रेशियो का फॉर्मूला हो जाएगा, नीचे फ्यूचर है तो यहाँ भी फ्यूचर ही आएगा, चेंज इन फ्यूचर मार्केट, ऊपर आएगा चेंज इन कैश मार्केट, मतलब फ्यूचर में चेंज कितने का होगा। सपोज यहाँ 20% का चेंज है और यहाँ 10% का चेंज है, अगर ये 20% बढ़ा तो ये 10%, पॉइंट फाइव, बीटा कितना पॉइंट फाइव, दस, या फिर ऐसे समझ लो ना यार, ये समझ में नहीं आ रहा तो ये 10% और ये 15%, मतलब ये 10 से बढ़ता फ्यूचर मार्केट तो ये 15 से, तो बोलो बीटा कितना 1.5, तो, तो है ना यार, वही तो बीटा है। बस यहाँ मल्टीप्लाई किससे होगा, कोरिलेशन से। सर ये एक नया क्या आ गया, कोरिलेशन। बेटे इसके लिए तो आपको पोर्टफोलियो मैनेजमेंट पढ़ना ही पड़ेगा, कोरिलेशन पढ़ाऊँगा मैं। ये जो बीटा का फॉर्मूला है, ये हेज रेशियो का, ये किससे निकलता है, उसका नाम होता है लीस्ट स्क्वायर मेथड, जो मैं आपको पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में डिस्कस करने वाला हूँ। तो हमें सबसे पहले हेज रेशियो का फॉर्मूला निकालना पड़ेगा, जिसको मैं बीटा भी बोल सकता हूँ। और हेज रेशियो का फॉर्मूले से मेरा हेज रेशियो आ जाएगा। सपोज हेज रेशियो आ गया पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव, तो फिर मैं फ्यूचर मार्केट में कितना पैसा लगाऊँगा, 40 लाख इंटू पॉइंट फाइव, तो टोटल कितना हो जाएगा, 20 लाख, 20 लाख। फिर होगा क्या, अगर ये 10% से गिरेगा तो ये 5% से गिरेगा, क्योंकि इसका बीटा कितना है, 0.5। तो सर यहाँ गिरेगा तो यहाँ हमें दस, 20 लाख का 10% कितना होता है, 2 लाख का प्रॉफिट हो जाएगा, और 40 यहाँ 2 लाख का लॉस हो जाएगा और अल्टीमेटली नलीफाई हो जाएगा। तो क्या ये चीजें मैं रिपीट ही कर रहा हूँ? यस, ये ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ। तो एक बार देख ले कि क्या लिखा हुआ है हेज रेशियो के विषय में। Hedge ratio are hedging through future, आप हेज रेशियो भी बोल सकते हैं या हेजिंग थ्रू फ्यूचर भी बोल सकते हैं। पढ़े लिखा spot price of commodity, spot price cash market and future price is commodity are positive correlated but not in same rate. Positive correlation होता है, पर ऐसा नहीं है कि ये 10% से बढ़ेगा तो ये भी 10 ही परसेंट, लीनियर नहीं होता, सेम रेट से नहीं। In this situation we have to find out the exact proportion.
And this is called hedge ratio. हमें प्रोपोर्शन निकालना पड़ेगा। Hedge ratio is calculated by least square method. Formula क्या है? Change in standard deviation of future. Change बोल रहा हूँ मैं, इसको स्टैंडर्ड डेविएशन बोल सकता हूँ। स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ स्पॉट या कैश मार्केट, और कोरिलेशन किस किस के बीच में? Spot and market. Standard deviation, deviation, deviation का मतलब चेंज। ठीक है, एक बार क्वेश्चन देखते तो बात समझ में आ जाएगी। क्वेश्चन नंबर 66 पढ़ते हैं। A company is long on 10 metric ton of copper at the rate 474 per kg. 10 metric ton, एक टन में कितना केजी? 1000, तो 10,000 केजी। तो साहब आपका लॉन्ग पोजीशन है दस हजार केजी इंटू फोर सेवेंटी फोर। तो सर आपका rupees forty seven lakh forty thousand का लॉन्ग पोजीशन है। And intend to remain so far the ensuing quarter. ठीक है, हम होल्ड करना चाहते हैं लॉन्ग पोजीशन, हम होल्ड करना चाहते हैं। The standard deviation of change in spot and future price are 4% and six, 6% and correlation कितना दिया? 0.75। तो क्या आप हेज रेशियो निकाल सकते हो? Yes, what is its hedge ratio and what is the amount of copper future it should short to achieve a perfect hedge. Practice manual का क्वेश्चन है। सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा? हेज रेशियो। ये तो मैंने रफ में लिख रखा था। Point number 1, calculation of hedge ratio. Formula, hedge ratio is equal to standard deviation of spot divided by standard deviation of future into correlation किस किस के बीच में? Spot and future.
तो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ स्पॉट कितना है? स्पॉट का मतलब कैश मार्केट की मैं बात कर रहा हूँ। ये वाला क्वेश्चन है क्यों? ये वाला नहीं, ये वाला क्वेश्चन है। स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ चार परसेंट और छः परसेंट, चार परसेंट, छः परसेंट और point seven five, four by six into point seven five. तो सर ये आ गया point five. Hedge ratio point five, इसका मतलब लिख दूँ क्या यहाँ? Yes, hedge ratio point five means if future changes by दस percent then spot will change by five percent. ये मतलब होता है। मांगा नहीं था, लिख दिया, मेरा मन किया तो। What is the amount of copper future it should short? Short कितना करना है परफेक्ट हेज के लिए? तो चलो point number two, amount of copper future to be short for perfect hedge. Spot market में आपका लॉन्ग पोजीशन है दस हज़ार के जी into four seventy four, long position है तो rupees forty seven lakh forty thousand. ठीक है, ठीक है। और हेज रेशियो कितना है? पॉइंट फाइव। फाइनल लिखते हैं।
Amount of copper future to be short is equal to exposure into hedge ratio, exposure into hedge ratio. Exposure कितने का है आपका सर? 47 लाख 40,000 इंटू बीटा है 0.5, तो आंसर हो जाएगा। तो सर ये आ गया 23,70,000। नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स नहीं पूछा है, नहीं तो अगर कुछ बोलता कुछ बताता तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है सर जी, तो ये क्वेश्चन आपको करना पड़ेगा, ठीक है। बस खत्म। हाँ सर एक आध क्वेश्चन होमवर्क दे दीजिए ना प्लीज। चलो जैसे आप बोलो। क्वेश्चन नंबर 67, ये क्वेश्चन आपके लिए रहा होमवर्क। और सुनो, ये आरटीपी नवंबर 2021 में डला हुआ था, नवंबर 2021, समझ ही गए हो, अभी अभी पिछले साल की बात है। तो देखा जाए तो डेरिवेटिव खत्म हो चुका है पूरी तरह से, पर कमोडिटी फ्यूचर के और दो क्वेश्चन हैं जो हेज रेशियो से या बीटा मैनेजमेंट से तो रिलेटेड नहीं है, पर है क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं, तो वो तो करवाना ही पड़ेगा। तो क्वेश्चन नंबर 68 करने जा रहे हैं, और देखते ही है कमोडिटी पर देखते ही आप, आपको समझ में आना चाहिए था कि आना चाहिए कि किस चीज का क्वेश्चन है करके। पढ़ रहे क्वेश्चन को। सर कॉल ऑप्शन लिखा है सर, कॉल ऑप्शन ठीक है, पर कॉल ऑप्शन शेयर का नहीं लिखा, गोल्ड का लिखा, हो जाने दो, क्या फर्क पड़ा। एक्सरसाइज प्राइस कितना दिया सर? एक्सरसाइज प्राइस दिया है 26,000 रुपये, ठीक है, पर 10 ग्राम एंड 3 मंथ पीरियड कितना है? 3 month. To expire it being traded at a premium of 1010। Premium कितना देना पड़ा? 1010, कॉल ऑप्शन का premium. It is expected that in 3 month time spot price might changes to 27,300 और 24,700। क्या कहना चाहता है सर? ये कहना चाहता है कि मैच्योरिटी को दो पॉसिबल प्राइस हो सकते हैं, या तो हो सकता है 27,300 या तो हो सकता है चौबीस हजार सात सौ। याद आया भाई, याद आया बाइनोमियल, या पर बाइनोमियल इस बार शेयर का नहीं पूछ रहा, बाइनोमियल कमोडिटी का पूछ रहा है। जो भी पूछे हम तैयार हैं। At present this option is at the money, at the money जो ऑप्शन है अभी एट द मनी है। एट द मनी क्या कहना चाहता है sir? S is equal to छब्बीस हजार। यस, एट द मनी में E is equal to A S होता है, market price is equal to exercise price, इसको बोलते हैं ऑप्शन एट द मनी है करके। बताओ, सीधा भी बोल सकता है कि मार्केट प्राइस छब्बीस हजार पर नहीं बोला, बोले बच्चों को एट द मनी पता तो होना चाहिए। अब समझ में आया एट द मनी का यूज है। The rate of interest with simple compounding बारह परसेंट पर एनम, तो तीन महीने का तीन percent. Is the current premium for option is justified? बोल रहे एक हजार प्रीमियम हमें देना चाहिए कि नहीं, तो ऑप्शन का वैल्यू निकालो। कौन सा है binomial? Evaluate the option and comments. Sir इसमें कोई शक नहीं है कि ये बाइनोमियल का क्वेश्चन है, पर सवाल ये है सर कि हम कौन सी मेथड, डेल्टा हेजिंग से करें कि रिस्क फ्री पोर्टफोलियो, मतलब वही होता है रिस्क रेप्लिकेटिंग पोर्टफोलियो से करें कि, अ, रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी से करें। तो इजी कौन सा है? रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी, हम उसी तरह से करें। तो पहले वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकालेंगे, लिखोगे calculation of value of call option. Method कौन सा यूज करेंगे? Risk neutral probability, risk neutral probability approach. ठीक है, स्टेप नंबर वन में गिवन करके लिख देते हैं, ठीक है, ठीक है, गिवन। अब गिवन में क्या क्या आएगा, ये तो ई लिख दो, एस लिख देते हैं, ई छब्बीस हजार, एस भी छब्बीस। एक तो यू लगेगा, यू लगता है, हाँ सर ये तो बाइनोमियल रिवाइज करना पड़ेगा, सत्ताईस हजार तीन सौ डिवाइडेड बाय छब्बीस हजार। एक डी भी लगता है और डी चौबीस हजार सात सौ डिवाइडेड बाय आर तो वन पॉइंट जीरो थ्री है ही, ठीक है, तीन महीने का तीन परसेंट, सत्ताईस हज़ार तीन सौ डिवाइडेड बाय छब्बीस हज़ार, वन पॉइंट जीरो फाइव और चौबीस हज़ार सात सौ, चौबीस हज़ार सात सौ डिवाइडेड बाय छब्बीस हज़ार, पॉइंट नाइन फाइव, ठीक है। दूसरे स्टेप में क्या करेंगे sir, risk neutral probability, risk neutral probability. तो रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी निकालने का फॉर्मूला पता है क्या? Yes, P is equal to R minus D divided by two minus D. R कितना है सर, one point zero three minus D कितना है, point nine five divided by one point zero five minus point nine five, one point zero five minus point nine five, M plus में डाला one point zero three minus point nine five divided by M R C equal to zero point eight. Sir binomial tree भी यहीं बना ले क्या? नहीं, अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है, अगले पेज में बनाएँगे। स्टेप नंबर थ्री, बाइनोमियल ट्री। आज प्राइस कितना है? छब्बीस हजार। दो पॉसिबल प्राइस आपको दिख रहा है, या तो हो सकता है कितना, सत्ताईस हजार तीन सौ, या तो हो सकता है चौबीस हजार सात सौ, ठीक है, चौबीस हजार सात सौ।
ठीक है सर, प्रोबेबिलिटी आप निकाल चुके हो, इसका प्रोबेबिलिटी पॉइंट एट और इसका प्रोबेबिलिटी पॉइंट टू। अब हमें क्या चाहिए, और हमें चाहिए सी यू और हमें चाहिए सी डी। सी यू इससे कंपैरिजन मत करना, बस मैं ये पहली क्लास से समझा रहा हूँ, आखिरी क्लास, आखिरी क्वेश्चन चल रहा है। कंपैरिजन किससे करोगे? एक्सरसाइज प्राइस से, और exercise price, oh sorry, exercise price किस्मत से छब्बीस हज़ार, तो सर सत्ताईस हज़ार तीन सौ माइनस छब्बीस हज़ार, तो यहाँ तेरह सौ आ गया, और यहाँ क्या आ गया जीरो। ठीक, अब step number four, value of call option, C zero is equal to C U P plus C D one minus P divided by capital R. तो sir thirteen hundred into point eight plus zero into point two divided by capital R कितना था, वन पॉइंट जीरो थ्री। आंसर तेरह सौ into point eight divided by one point zero three. तो सर ये आ गया one double zero nine point seven one, या फिर आप इसको वन जीरो वन जीरो लिख सकते हैं, वन जीरो वन जीरो अप्रॉक्स। और यहाँ क्या है, प्रीमियम कितना है, वन जीरो वन जीरो। वाह, तो पूछ रहा है क्या जस्टिफाइड है, यस, तो कमेंट्स तो लिखना पड़ेगा। Since premium amount is equal to value of option, hence option is correctly traded, ये जस्टिफाइड करके लिख सकते हैं। ठीक, तो ये क्वेश्चन था। चलो इस बहाने कम से कम हमको बाइनोमियल याद तो आया।
ठीक है, और एक क्वेश्चन है और ये लास्ट क्वेश्चन है। अब इसके बाद मैं क्वेश्चन बिल्कुल नहीं कराऊँगा, लास्ट क्वेश्चन, और उसके बाद क्लास भी ओवर कर देंगे। आज तो खुशी का ठिकाना नहीं, क्योंकि सबसे मुश्किल चैप्टर हो गया आपका डेरिवेटिव का। मैं जानता हूँ दिक्कतें आई हैं, समझने में थोड़ी सी मुश्किलें हुई हैं, होना ही था यार। देखो डेरिवेटिव झेल रहे हो आप पहला चैप्टर में तो मुश्किलें आई है, आ जाने दो, आगे नहीं आएगा। एक दो फॉर्मूला है B S M V S M, थोड़ा सा मुश्किल लगा होगा, पर क्या करें, एक आध तो करना ही पड़ेगा। चलो भगवान का नाम ले, खत्म करते हैं। क्वेश्चन नंबर 69, ये है हमारी क्लास का लास्ट क्वेश्चन, और ये आया था आरटीपी नवंबर 2020 और एमटीपी मई तो 2019। दो बार आरटीपी और एमटीपी दोनों में डल चुका है, एग्जाम में भी आया था पर यहाँ डाला नहीं मेरे शायद। चलो देखते हैं। और rice trader has plan to sell बाईस हजार KG of rice after three month from now. सुनोगे ध्यान से सर, लॉन्ग पोजीशन है कि शॉर्ट पोजीशन? कुछ बच्चों को हो सकता है शॉर्ट पोजीशन लगता हो, क्यों? क्योंकि सेल शब्द लिखा है बेटे, सेल करना, लेकिन आज सेल नहीं करना है, सेल करना है तीन महीने बाद। आज तो होल्ड करना है ना। हम आज क्यों सेल नहीं कर रहे? हम कह रहे हैं तीन माह बाद, क्योंकि हम क्या सोच रहे होंगे कि प्राइस बढ़ेगा। आप खुद सोचो ना यार, सेल कब करना? अगर आज ही सेल करना होता तो मैं बोलता शॉर्ट पोजीशन। आज सेल नहीं कर रहे भाई, हम कर रहे हैं तीन महीने बाद, मतलब तीन महीने तक होल्ड कर रहे हैं। अगर होल्ड कर रहे हैं तो ये आपका लॉन्ग पोजीशन है, बस यही गड़बड़ मत कर देना, ये लॉन्ग पोजीशन है। तो बाईस हजार केजी क्या है? चावल है भाई। और राइस को कब बेचना है? आज नहीं बेचना, तीन महीने बाद। हमको मालूम है रेट बढ़ेगा, लॉन्ग पोजीशन है हमारा। स्पॉट प्राइस अभी कितना है? साठ रुपए पर केजी। हम भगवान से प्रार्थना करेंगे कि यार बाईस हजार केजी राइस रखा है हमारे पास और अभी प्राइस कितना है? साठ रुपए है, तो हम चाहते हैं कि प्राइस बढ़ जाए, साठ रुपए पर केजी हो जाए। Three month future is the same trading as fifty nine पर केजी। स्टॉक एक्सचेंज भी है भाई साहब, और क्या स्टॉक एक्सचेंज में चावल पे भी बैटिंग लगती होगी? हाँ, हर चीज पे, कमोडिटी फ्यूचर बोलते हैं, उस पर भी शर्त लगा सकते हो कि राइस का रेट आने वाले तीन महीने में बढ़ेगा कि कम होगा, और तीन महीने का रेट दे रखा फिफ्टी नाइन, बोले फिफ्टी नाइन पे बैटिंग कर लो।
वैसे तो मेरे पास राइस रखा हुआ है, अभी रखा हुआ है, तो मैं भगवान से प्रार्थना करूँगा रेट बढ़ा देना भगवान रेट, पर रेट गिर गया तो, तो क्या हेज किया जा सकता है? हाँ सर। कौन सा पोजीशन, इधर कौन सा है लॉन्ग, तो इधर कौन सा लेंगे सर? इधर हम शॉर्ट पोजीशन ले लेंगे। अगर रेट गिरता भी, अगर हेज करना है तो जबकि बात है, अगर रेट गिरता भी है तो इधर गिरेगा तो इधर क्या होगा सर? लॉस हो जाएगा, पर इधर से प्रॉफिट तो कमा लेंगे, ऐसा मैं सोच रहा हूँ। अब गया तो बोले 3 month future on the same is trading at 59 पर केजी। मैं फिर से बोल रहा हूँ एक बात, अगर राइस का रेट पता करो अभी तो अभी 60 चल रहा है, जब फ्यूचर में जाओगे ना स्टॉक एक्सचेंज में तो वहाँ रेट थोड़ा सा इधर उधर रहेगा, वहाँ 3 महीने बाद के लिए रेट क्या चल रहा है? 59 चल रहा है, ठीक है। अगर मैं स्पॉट रेट की भी बात करूँ, आज राइस पता करने गया तो चार साठ रुपए पर केजी, मैं कहता हूँ फ्यूचर स्टॉक एक्सचेंज जाके स्पॉट पता करता हूँ तो जरूरी नहीं है कि वहाँ 60 हो, वहाँ साठ रुपये पचास पैसे भी हो सकता, थोड़ा सा अंतर होता है स्टॉक एक्सचेंज जिसपे बैटिंग चल रही है। ठीक है सर। साइज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कितना है? 1000 केजी, ठीक है। The price is expected to fall as low as 56 पर केजी। हमको ऐसा लग रहा है कि 3 माह बाद रेट 56 पर केजी हो जाएगा। अगर हम खुला छोड़ देते, कुछ नहीं करते, तो हो सकता है 3 महीने बाद जो राइस हम बेचने वाले वो 56 के हिसाब से ब-, बिके। उसके लिए हमें कुछ तो करना पड़ेगा। Point number 1, interpret the position of trader in the cash market. Cash market मतलब यहाँ कौन सा पोजीशन है? लॉन्ग। तो लिख लेते हैं point number 1, trader wants to sell in future but he hold commodity now and expects that, अनुमान लगा रहा, उम्मीद कर रहा, प्राइस will rise, प्राइस बढ़ेगा, hence trader has long position on rice in cash market. ठीक है, यहाँ तक ठीक है सर। पहला तो आपने लिख लिया, इसी पहले ही पॉइंट में गलती हो सकती है बच्चों से। Point number two, advice to advise the trader, दो दो बार क्यों लिखा है, to advise the trader should take in future market to mitigate its risk of reduce profit. Risk को खत्म करना है जिसकी वजह से प्रॉफिट रिड्यूस, रिस्क को खत्म करने के लिए बताओ कि फ्यूचर मार्केट में कौन सा पोजीशन लेंगे। Point number two, trader should take short position on rice in future market to hedge the risk. ठीक है सर, अब आगे क्या पूछ रहा हूं, to demonstrate the effective realised price for its sale if he decide to make use of future market. Future market को यूज कर लिया बोल रहा, and after three month spot price कितने का हो गया, फिफ्टी सेवन का, और future contract price for closing contract is fifty. Sir क्या बोल रहा है कुछ समझ में नहीं आया, आएगा आएगा, मैं लिखूंगा ना तो समझ में आएगा, मैं लिखते हुए बात करूं यहाँ समझाने की अपेक्षा। हाँ सर लिखते हुए बात करते। पॉइंट नंबर थ्री, वो बोल रहा है कि भाई ट्रेडर ने, trader took short position on rice at rupees, trader ने शॉर्ट पोजीशन ले लिया बोल रहा है, और कितने रुपए में शॉर्ट पोजीशन लिया, रेट क्या चल रहा है, रेट दिया ही नहीं भाई, 59, 59 फ्यूचर, हाँ फ्यूचर का रेट 59 चल रहा है, तो 59 पे शॉर्ट पोजीशन ले लिया, ठीक। ट्रेडर ने ये काम कर लिया। अब क्या होगा सुनना ध्यान से, आफ्टर थ्री मंथ्स, थ्री मंथ, थ्री मंथ ही होगा या एक मंथ जितना, आफ्टर थ्री मंथ, तीन महीने बाद क्या होगा भाई साहब, शॉर्ट पोजीशन ले चुका है। अब भाई राइस हमको बेचना है, तो देखो कैश मार्केट में क्या रेट चल रहा है। सर कैश मार्केट में तीन महीने बाद कैश मार्केट में रेट दिख रहा है आपको 57 है, तो 57 पर केजी के हिसाब से तो हम बेचेंगे बेचेंगे, ठीक है। तो सेलिंग प्राइस ऑफ राइस 57 के हिसाब से तो बिकेगा कैश मार्केट में, लेकिन जहाँ स्टॉक एक्सचेंज में हमने शर्त लगाया था कि 59 से नीचे जाएगा, वहाँ रेट क्या हो गया, और बोले वो देखो वो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट जो है वो 58 हो गया। स्टॉक एक्सचेंज 57 मार्केट में रेट हुआ पर वहाँ भी कम हुआ, और वहाँ क्या हो गया 58 हो गया। कितने पे बैटिंग किया था, 59 से कम जाएगा और 58 हो गया, तो कितने रुपए का फायदा, एक रुपए का, तो वो आपका फायदा वो भी तो मिल जाएगा। तो आपको क्या मिलेगा, profit gain on short position of future 59 minus 58, तो आपको एक रुपये ये मिल जाएगा। अल्टीमेटली राइस आपको कितने का पड़ा, एक केजी कितने का पड़ा, पर केजी बोला, रियलाइज्ड प्राइस पर केजी 57 का बेचे, एक रुपये इधर से आ गया, तो भाई राइस हमको कितने का बिका, अगर मैं कहूँ रियलाइज्ड प्राइस इफेक्टिव प्राइस कितने का बिका, 58 का बिका, ठीक। तो इफेक्टिव प्राइस या रियलाइज्ड प्राइस क्या बोला है, effective realise price, effective realise price 58, ठीक है जी। तो ये क्वेश्चन है, हालाँकि ऐसा क्वेश्चन मालूम है कहाँ पढ़ना है हमको, फॉरेक्स में पढ़ना है। फॉरेक्स में तो भाई करेंसी पे पढ़ना है, हालाँकि यहाँ राइस पे है, वहाँ सेम चीज़ें करेंसी पे है, ठीक है। अगर ये थोड़ा सा आप झेल भी नहीं पाए, इसलिए नहीं झेल पाए क्योंकि बहुत कुछ 90% फॉरेक्स में कवर होने वाला है, तो इसलिए हो सकता है इस क्वेश्चन पर मुझे मालूम है आपको समझ में आ गया होगा, नहीं आया होगा तो डाउट्स पूछ लीजिएगा, ठीक है। बस खत्म, इतना ही था डेरिवेटिव।
रिवीजन करना पड़ेगा, बिना रिवीजन के नहीं होगा। जितना बार हो सकता है रिवीजन कर लो डायरी। मैं फिर से बोल रहा हूँ, आप भूल जाओगे, आ-, आज से दस दिन बाद भूल जाओ, आप डरना मत। होगा क्या, रिवीजन का मतलब क्या होता है? रिवीजन का मतलब क्या होता है कि किसी चीज को आप पूरी तरह से भूल गए हो, पूरी तरह से, और फिर उसको आप रिवाइज कर रहे हो तो फायदा है रिवीजन का। उसी को तो रिवीजन बोलते हैं। जो चीज याद है उसी का रिवीजन करना, ये क्या रिवीजन होगा। तो साहब मैं आपको फिर से से बोल रहा हूँ, आपको अभी अच्छा लग रहा, मेरे साथ साथ बनाया क्वेश्चन, आपको मजा आया, पर मैं एक बात आपसे ये बोल रहा हूँ कि अगर आप पहली बार पढ़ रहे हो तो आप पंद्रह दिन में डेरिवेटिव भूल जाओगे। आपको पता ही नहीं आएगा कि बाइनोमियल क्या था, बीएसएम क्या था, पुट कॉल पैरिटी क्या था, फ्यूचर क्या था, आर्बिट्रेज क्या था, ये कुछ याद नहीं आने वाला। रिवीजन जरूरी है, तो भूल जाओगे तो डरना मत, सब भूल जाते हैं। आप सोच रहे हो कि मैं कैसे भूल गया या मैं कैसे भूल गई, भूल जाते, सब भूल जाते हैं। फिर से रिवीजन करना, एक बार करोगे, दो बार करोगे, फिर रिटर्न रहने लगे। ठीक है जी, थैंक यू सो मच साथ देने के लिए। अब अगला जो चैप्टर रहेगा वो रहेगा interest rate risk management. Old syllabus में पहले इंडियन कैपिटल मार्केट करके एक चैप्टर हुआ था, जिसमें ये और इसके अलावा इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव और दोनों को मर्ज था। अक्स-, असल बात इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट भी एक टाइप का डेरिवेटिव ही होता है, पर वो आसान है। चलो इसके बाद वो कल, कल की क्लास से करते हैं। Thank you so much, bye bye.